मुझे सुना पेक्टस से मिलना है वो मुराद सर के साथ मीटिंग में है आप प्लीज यहां पर वेट कीजिए ओके थैंक यू सो मच आप रिकॉर्ट्स को और्गनाइज कीजिए मैं और्गनाइज करूँ इस कमरे में हमारे अलावा और कोई नहीं तुम्हें सुनाई नहीं दिया कि 20 साल की ड्रॉइंग्स और डॉक्यूमेंट्स की फाइल से वहां उन्हें स्कैन करके कंप्यूट्राइज करना है एक एक करके आप चाहें तो दस दस कर सकती है बता ही दीजिए आपको मुझसे प्रॉब्लम क्या है मेरे डाड ने यहां भेजा है इसका मतलब ये नहीं आप मेरा फायदा उठाए इससे आपके पापा का क्या लेना देना है ओ तो आप सच में बत्तमीज है देखिए आप क्या बात कर रही है मैं नहीं जानता पर मैंने काम की बात कही थी ओके अगर आप मेरी असेस्टेंट हैं तो आपको ये सब पता होना चाहिए आपको कुछ फाइल्स कंप्यूटराइज करने के लिए कहा गया है पर आपको काम आता है नहीं फिर से गयारा मुझे ज़ज्मत करो अपना काम करो ठीक है मुझे ज़ज्मत करो अपना काम करो तुम्हें तु स्कैन करना भी नहीं आता तुम्हें इंसानियत के बारे में कुछ नहीं आता मैंने तो कंप्लेइन नहीं की ऐसा लगता है मैं या अपनी बेज़दी करवाने के लिए असिस्टेंट बनी हूँ बॉस नहीं राक् पता नहीं ऐसा क्या करूं जिससे उसकी शकल कभी नहीं देखनी पड़े सुना बहुत चालू थी सब मुझ पे छोड़के चली गई पता चल गया होगा उससे एक खडू से मुझे सुना पेक्टस से मिलना है मैं ही हूँ सुना पेक्टस क्या इतिफाक है मैं भी सुना हूँ मैं सुना जी कही है मैं सुना जी कही है पर उस एक खड़दी